श्रीमत भागमत में राजा परिछिट जेब सुकड़्दे मुनी महराज से भावश सुनने के लिए वैठा बेदाब्यास मुनी महराज जी उन्हें नमार्ग दर्शन किया कि आप क्योंकि उम्रित्टू से घबराया था आप मुरित्टू से घबराया हुआ प्रानी कहीं भी जाता है जिसको मुरित्टू का भय नहीं खाता न उसको कहीं भटकने की आवस्कता नहीं आज नहीं तो कल होना है ये कोई रदय से मान ले तो उसको भटकने की आवस्कता नहीं पर जिनको मृत्तु नाम से ग्याती ही नहीं वास्तविक में कहो जिंड़गी में तो मृत्तु बिलकुल सत्य है एकडम परफेक्ड सत्य को समझने के लिए मृत्तु परफेक्ड कैसे जो संसार में आया है उसका एक नए एक दिन इस सरीर का परिवर्दन होगा ही होगा जीवन को हम समझते हैं कि सत्य है भासता है हमको जीवन सत्य है मृत्यू असत्य है भासता है ओ कब कोई आपका साहभ बंदगी करें अब साहभ बंदगी करते समय आप कहेंगे कि आप मरने वाले तो साय तो साय बंदगी करना छोड़ जाएगा हटाव इसका कुल बंदगी करे वही है उल्टा पुल्टा बोलता है मरने का याद दिलाता है और अगर वो साय बंदगी करते समय यह कह दे आयो स्वान भाव चिरंजी वह यो दो चाथो आपको अच्छे से बात बताते हैं तो आप खुश हो जाएंगे प्रशन हो जाएंगे लोग प्रशन हो जाएंगे कि मुझको बहुत बढ़िया उन्होंने आशिर बात दिया उन्होंने कहा चिरंजी वह आश्रान भाव तो क्या आप दुनिया से नहीं जाओगे जर्व दिल से पूछो तो उनके कहने से रह जाओगी क्या लेकिन उसे सुन करके हमारे कान करण अप्रियो हम इतने प्रशन होते हैं क्या पूछना लगता है कि हम जीवन से कभी हारेंगे नहीं मृत्तु का कभी दर्शन होगा ही नहीं हम उनसे प्रशनता जाहिद करते हैं अब मर जाओ कहने वाले से हम नाराज हो जाओगे लेकिन दिल से पूछो कि सत्य बात क्या है आज नहीं कल हम रित्तु के गोद में सोएंगे सत्य है जो इस संसार में जन मेलिया उसका मृत्तु होना निस्चीत है जिसका मृत्तु हो जाएगा उसका जन्म लेना कोई परफेक्ट बात नहीं इस जीवन को पाकर के कोई व्यक्ती ऐसा भी मृत्तु को प्राप्त करता है जिसको जिन्दगी फीर से जीवन जीने की कोई आवसकता नहीं है कि नहीं ऐसा हो सकता है कि नहीं मृत्तु को पा करके अमर्ता को प्राप्त कर सकता है लेकिन जीवन को पा करके अमृत्तु उसका होगा ही इसको कोई टाल सकता नहीं ये संत्य बात है लेकिन मृत्तु संत को सुन करके हम घबराया जाते हैं वैसे ही राजा परिछित मृत्तु से घबराया हुआ था उनकी कथा बताने लगो तो बात उधर ही चली जाएगी क्यों घबराया थी यह तो आप जानते हैं ठीक है ना अमरित्व से घबराया हुआ प्राणी बेदव्यास मुनी महराज से गया का कि मुझे एक सब्ता में मेरा कि अबरेक तो हो जाना है अमरेज जीना चाहता हूँ कुछ उपाय है कै उपाय है पर उपाय मैं नहीं बताओंगा आप सुगदय मुनी महराज के पास देखे स्रिमत भागवाद के रचेईता बेदव्यास मुनी महराज जब वो लिख सकते हैं तो कह नहीं सकते थे कि बता नहीं सकते थे कि बता सकते थे लेकिन उन्होंने प्रटोल आपने आपको कि नहीं यह राजा है परिवारिक जिवन इसका भी है परिवारिक जिवन मेरा भी है अदोनों बराबरी होकर के बात करेंगे तो कहीं न कहीं बात अठक जाएगे इसलिए उन्होंने सीजा इंगित कर दिया कि उसमते मुनी महराज के पास जो वही बताएंगे आपको इसका उपाए अब उन्हें के पास जब गया ना तो हाँ जोड़ करके उन्होंने प्राथना के कि महराज मैं मृत्तु से घबराया हुआ प्राणी हूँ क्या अमर्ता को प्राथ कर सकता हूँ क्या मृत्तु को रोका जा सकता है उन्होंने सार शर बीक कह दिया गुडा थे को दो बात में मताया पहले उन्होंने कहा क्या हाम रिद्व से बच जो पहले nervous को एक और छोटी सी इसी बीच में आपको में कहने बनाओ, बताओं, एक बुढ़िया माता थी, बिल्कुल जिर्ण श्रिन हो चुकी थी, सोस्ती थी कि पेटा की कंदा में मैं संसान को जाओंगे, सपना सजाई थी, पर बिधी के विधान ने ऐसा किया, कि बेटा को मा को कंदा देना पड़ा, चौथी चरण में जा चुकी थी, बिधी अवस्ता हो चुकी थी, लेकि नेसा दुरभग्य हुआ, बिधी कब किसको आ जागा इसका कोई ठीकाना, नहीं, हाई क्या ठीकाना, कोई ठीकाना नहीं, तो बेटा ही का मृत्तु हो गया, माता खुप घबराई, औ सीर कुट-कुट करके रोने लगे, जब वो रोने लगी, तो आसपर के पडोसन भी आ गया, इकठे हो गया, खाफी लोगों की भीड हो गई, तो इतने बीच में एक संथ वहीं से गुजर रहा था, भीड को देख करके, उन्होंने भी प्रवे सिलिया के भीड का है, सब कहानी कहानी महात्मा जी एक ही बारे में कहां, की बेटा जी जाएगा, जैसी उस ने कहा द장이 एक जी जाएगा, तो सब का रोना बना, बिलकुर शॉक जैसे, करेंट जैसे, सब का रोना बना, का बाबा ये बताओ, baik Deutsch गये जाएगा, तो ये ऐक तोला रही की जुरत है, एक त पर ध्यान रहे हैं, उनके घर से लाना जहां, जहां से जिस घर से किसी कम रितु ना, लोग एक तोला राई को तो ध्यान में रखा, लेकिन यह नहीं समझ पा रहे हैं, उसको ध्यान में नहीं लिया, बात तो सुन रहे हैं, लेकिन उसको ध्यान में नहीं बैठा है कि जिसके पुखे एक तोला राई चीज़ा ना, तो कई एक तोला क्या, मेरा बेटा जी जाएगा, आप एक तोला राई दोगे तो, कई एक तोला कहते हो एक किलो ले जाओ, कई कई बात ऐसे होते हम कहते हैं, पर समझते नहीं, कई ये बताओ, एक किलो तो आद दे दोगे, पर आपकी घर से किसी कम्रिक्तु ना हुआ, ये बात तो बुड़िया मा तक कहती थी, पर तो बात को केयर में लेती, नहीं थी, कहती ज़रूर थी, तो जिसके घर में जाय कहें कि आपके घर किसी कम्रिक्तु ना हुआ हुआ, तो कोई ना कोई तो दुनिया से उठाई ही है, उनका याद करके ओ घरमाने रोना चालू कर देते थे, कि मेरा अमुक चला गया, मेरा अमुक चला गया, आइसे करते करते पूरे गाउं घुम लेया, पूरे गाउं घुम लेती है, लेकिन कहीं एक तुलाराई नहीं मिला, घुमते गुमते हो माता जी को ये घ्यान हो गई, अरे मैं सोचती थी कि मेरी घर जड़ बेटा उठा है, पर ये दुनिया ही एक ऐसा है, ये दुनिया सब उठने ही वाले हैं, तो मेरा बेटा ही उठ गया, तो कौन से बड़ी बात है, गाउं को गुमते गुमते उसको बोध हो जाती है, और आकर के संद की चरण में गिरती हैं, और कहती हैं, बाबा, आपने तो अमर्ता को प्राप्त करा जिया, मैं सोचती थी कि मेरा बेटा ही ग आने वाले ही हैं, उनको बोध हो गए, और रोना धोना बंद, ठीक इसी तरह से, राजा परिचित में ब्रिटू से जरूर घबराया था, लेकिन देश्रिमत भागवत की कथा, ध्यान पुर्वक उसने सुना ना, तो जम ब्रिटू से घबराया था, और उसके हिर्दय से नि उसका भी सजीर परिबर्तन हुआ, लेकिन जो भैथा में तू का, उह नश्चा हो, खतम हो गया, कथा सुनते सुनते, उनका मौख खतम हो गया, काम, क्रोध, मद, लोब, अहंकर, सारे नश्चा हो गया, कैसे करने से कौना, दुरबदी को धारन करने से, अगुण को धारन कर क्या सजा होती है, पुरा उनको बोध हो गया, अब बोध हो जाने के बाद, उसका मन पवित्र हो गया, उसी बीच में, कथा के सुरुवात में ही, राजा परिछित पूस्ते हैं, सुग्दे मुनी महराज से, कि महराज, पुजा की समागरिक क्या लगेगा, तो राजा पूस्ते हैं, करते कर वाते हूं, तो कितना लगेगा है, तो आपको आइडिया है, पर सुग्दे मुनी महराज ने राजा परिछित को कथा सुनाय ने, तो उन्हों ने पूजा की तिन शमागरि मगाया, अवज सक्ते ही तीन शमागरिया क्या था पहला समाँगुरी राग दथैम वाक दुस्ता नितादी भी इंसा रहितंँ काय मौत्त इस्वर पुज्यंग इस्वर की पुजा में भगवान की पुजा में तिन समाँच रहे ह क्या क्या तो पहले तुम्हारा हिक्रण तो nowhere बेस्वस बोनों से परेव ना राग हो ना द्वेस, यह पहला सामान, दूसरा सामान है वाक तुस्टा निता दी भी, वाणी से कभी जुठाई, ना, दूसरी सामान, अर तीसरी सामान उन्होंने बताया, हिंसा रहितम काया, काया मनें सरी, इस सरी से किसी भी प्रकार से मंसा बाचा करवना से हिंसा, ना, एक तिन समान ले करके बैठोगे राजा तो निश्चित है कि आपके जीवन का कल्यार हो जाए यही पूजा की समान है जिसको सद्गुरु कबीर ने बताया है पहला समान रागदसे परे पहला समान सद्गुरु ने एक साकी में बताया कबीर खड़ा बाजार में सबसे मांगे ना काहू से दोस्ती तो ना काहू से बेह email पहला समान अ दूसरा समान साच बराबर तप नहीं जूट बराबर पाप अ जाके हिरदसत है तहां बिराजे आप ठीक है एक दूसरा समान तीसला सामान सद्गुरे ने हमको दिया है जीव मत मारो बापुरा गाय मत मारो नहीं कहा उसे ध्यान दिजीए गा जीव मत मारो बापुरा सबका ये कई प्राण हत्या कब हुना छूटी है अग कोटिन सुनो पुराण इतना सुन्दर सिधान पाकर के एक लोटा जल सभी समस्याओं का हल इसमें हम उलज़ जाए तो बताओ जीवन किधर जाएगा थोड़ा सोचिए तो सही गुरु की सरण को प्राप्त करने के बाद सजनो जहां-जहां दोलो सोई परिकरवा अर्थार केवाल आप माला लेकर के बैठ जाए यही फूजा होगा ऐसी कोई बाद नहीं आप अपने दिल से मनसा वाचा करमा से साफ्त्विक कर्म आप जहां भी कर रहे हैं चाहे वो दबतर हो चाहे दुकान हो चाहे हस्पिटल हो इनके प्रकारण आपके करम छेट्र में आपकी उग्यता अनुसार जहां भी आप कर्म कर रहे हैं उस कर्म के आगे आप सुक्त्य को लगा दिजी वास्तविक में कहों एक दाक्तर के लिए भगवान कन होता है एक दाक्तर के लिए भगवान कर लिए इसमें कोई दोमत की बात मरीज मत देखे हो जिसको भी अपने दिल में अराध्य माना है के वल यह मैं नहीं कहते हैं कि सद्गुरु कबीर का ही बनता हो चाहे वो राम कृष्ण गौतम गानी जिनका भी बनता हो उस मरीज को उस रूप में देख ले अब उस रूप में देख करके वो इलाज कर दे हम यह नहीं कहते हैं कि वो अपना मजदूरी ना ले दवाई के पैसे ना ले अपना डूटी का पैसा ले अपने दवाई का पैसा ले लेकर साथ में इमानदारी हो तो जहाँ जहाँ डोलू सोई परिक्रम है केवल भगवान मंदिर में रहता है ऐसा कोई बात नहीं मंदिर में केवल उनके तस्वीर है लेकिन तगदीर कहा है तो हम और आपके दिल में उनके तगदीर है अब वो तगदीर के अनुसार पर अगर हम कर्म करते हैं, अगर एक कोई दुकांदार है, अवा दुकांदारी कर रहा है, उनके जो ग्रहाक आ रहे हैं, उन ग्रहाक को अगर वो भगवान मान ले, इस्टमान ले, अपना अराध्या मान ले, तो मीटर नहीं सरकाएगा, किलो नहीं सरकाएगा, केजी नहीं सरकाएगा हाद दुकानदार को आप देखोगे ना सुबा खोलेंगे तो अगर बत्ती जलाएंगे अपने इस्ठ को अगर बत्ती जलाते हैं पता नहीं हो क्या मांगते हैं लेकिन इस्ट को अगर बत्ति आप जला रहें तो आने वारे ग्राहा को आप इस्ट के रूप में देख तो लीजिए हम यह नहीं कहते कि आप दुकान दर है तो जितना में आपने खरीदा है उतने में दे दो हमें नहीं कह रहें आप समान जितने में खरीद करके लाएं हैं उसका टांस्पोर्टिन चार्जा, अपना चार्जा, वरकर का चार्जा उसमें प्लस कर लीजिए आप उसमें उची दभाव जो बनता है उस पर आपने दे दिया तो सजनो सायद आपकी पूजा वहाँ हो जाएगा अगर बत्ती समर्पण नहीं भी करोगे तो जिसको भी आपने भगवान माना है उस दिल से आपको स्विकार कर लेगा लेकिन अगर बत्ती भी जलाया है हमने एक टेजी कोई सामान को मांगा हमने नौसो ग्राम दे दिया एक टेजी का पैसा ले लिया तो क्या वो बैठा है वो उसका आखबंद है कि तुम देने वाले का आखबंद है लेने वाला भ़ला ना जाने ना जाने लेकिन देने वाला को तो पता है लेने बार आपके विश्वास पर, आपके इमानदारी पर आप जितना दोगे उतना लेकर के चला जाएगा, वो बाट पर निगाह नहीं देख रहा है, आपके विश्वास पर, आपके इमानदारी पर आप जितना दे रहे हैं, उतना लेकर जा रहा है, और हमने ऐसा नहीं किय तो उस बिश्वास घार का आहद किसको होगी लेने वाले को होगा आई विदर हम माला लेकर के ध्यान में बैठ रहे हैं पूजा कर रहे हैं पाठ कर रहे हैं सब कर रहे हैं लेकिन पैमानी नहीं छूट रही है तो पूजा पाठ राधरा क्या करेगा बताईए तो भाला इसलिए आप पूजा पाथ ना करो मैंने कहते समय है आपके पास तो तन की पेवित्रता के लिए जरूरी है कर लीजिए लेकिन साथ में दिल की पेवित्रता के लिए हरदय की पेवित्रता के लिए इमानदारी को स्विकार करना पड़ेगा जहां जाट दोरू सो पड़ेगा जो कुछ करू सो पूचा मंदिर में जाने की बाद जो आपकी भावना पवित्र होता है वही पवित्र भावना अगर आप घर बैठे कर लेते हैं तो सायद आपका घर मंदिर हो जाएगा हमें मंदिर जाने की आवसकता रही है घर को मंदिर बना ले और घर मंदिर कब बनेगा जब घट आपका मंदिर बनेगा और जब तक हमारा घट मंदिर नहीं बनेगा हम घर को भी मंदिर नहीं बना सकते तो घट को हमें मंदिर बनानी होगी ऐख बना बनाया घट मंदिर हाई ही हम लोग समझ नहीं पाता है लो ना गौमी कोई मंदिर बनाता है सेट साउकर कोई भी बड़ा आदरी हमको पता है फ्लाना माल गुजर्य बनाया कि फ्लाना गोटिया ने बनाया ठीक है? लेकिन इस साड़े तीन हाथ के मंदिर को किस ने बनाया कभी याद कि? इसका भी तो कोई बनाने वाला होगा? अब इस साड़े तीन हाथ की मंदिर को बनाने वाला ने बना करके स्रिजन करके निर्मार करके स्वामी इसके अंदर में बैठा है उसको हमने कभी मन से विकार नहीं किया। गुरु के सानित्य को प्राप्त करने का यही अर्थ होता है, जब तक हम निजगी घट को प्राप्त नहीं कर पाये, हमारे गुरु करने का कोई मतलब नहीं होगा। इसलिए गुरु क्या करते हैं? गुरु शब्द अपने आपने पुरुनता को प्राप्त करता है मेरे कहने की आसा यही है अंदकार दूर हो जाए प्रकास हमें प्राप्त हो जाए अग ज्ञानता दूर हो जाए ज्ञान हमें प्राप्त हो जाए ज्ञान कब होगा कभी-कभी सोच करके देखो तो बड़ा दुख लगता है मनुष्य के जीवन को ग्यान का केंद्र माना जाता है लेकिन कभी अंता तल में बैठ करके आप देखें न पसोब कक्षियों की जिंदगी को देखो तो लगता है कि मनुष्य से जढ़ा अच्छा है हाला कि पसोब क्षिय का जिन्दगी लेकिन कम से कम इमानदारी से जीजी तो रहा है मनुष्य जैसे बैमान तो नहीं आप देखेंगे किसी भी मेरेसी को भूख लगेगा ना किसी की भी खेट में उतर करके खा लेगा लेकिन गाठी बांद करके नहीं लाता है लाता है गाठी बांद के भूख से पिडित है तो भूख मिटाने के लिए खा लेगा उनको ये पता नहीं कि मेरे मालिक का है कि दूसरे का है उनको केबल भूक मिटाने की दर्दर है और वो दर्द को मिटाने के लिए किसी की खेट में उतर करके घास खालेगा लेकिन गाठी बांद के नहीं लएगा हो लेकिन मर उसे जाएगा तो मालीज यह आपकी खेद में चना लगा है आप अपने खेद को निगरानी करने गए रख्षा करने गए रखवाली करने गए मन कहता है कि चना खाली आजाए तो आप कहां से खाते हो अपनी खेद से अपनी खेद को तो रखवाली कर रहे हैं गया है, और अपने खेस से खाओ तो रखवाली से होगा, रखवाली नहीं होगा, तब हम क्या करते हैं, बगल वाली खेस से निकाल लेते हैं, अजब घर आते हैं नो, तो बाल बच्चों का याद आता है, बच्चा पुझेगा कि प्ताजी कहां गये थे, मैं बताऊँ गा कि चनागी खेट गया था रखवाली करने तो बैच्चा बोलेगा कि हमारी लिए चना नहीं लाय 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 तो उसका भी प्रसंद का उत्तर देना है तो थोड़ी रख भी लेता हूं तो अपनी खेट से रखते हैं इमानदारी से जर्द दिल से पोछो जो बहुत ग्यानवान से लाय लाया नहीं तो बगल को ही हम ताकते हैं अब अगल की खेट से उठा करके ले आते हैं हमने गया बगल की खेट से लाया आपने गया मेरी खेट से ले लिया तो बराबर हो गया ना मैंने गया आपकी खेट से ले आया आपने गया मेरी खेट से ले आया तो दोनों बरा परिणाम क्या हुआ? सत्य हुआ? परिणाम क्या हुआ? परिणाम चोरी हुआ. चोरी का आरोप लगा की नहीं लगा? बराबरी मामला बराबरी की. लेकिन आरोप किसकी है? चोरी की. अज चोरी से खाया हुआ अन्न. जैसा खावे अन्न. अवैसा होवे मन. कर्म के छेतर बड़ी बहुं सुक्छ में है बहुं सुक्छ इसलिए सद्गुरु ने कहा है जहाँ जहाँ दोलू सोई परिक्रमा अजो कुछ करू सो पूजा आप पूजा इस थल में जाते हैं पवित्र भामना पवित्रमन वही पवित्रता अपने साथ रख लिजिए तो हमें कहीं भटकने की आवस्कता नहीं है कहीं भटकने की आवस्कता नहीं इसलिए अपने जिन्दगी में गुरु को सरनागती हमने प्राप्त किया और बरकरार कब होगा तो हम अपने कर्मों को पहले जहांके अब अपनी कर्ब को जhaकेंगे परणी तह ऐसा होगा तो हमें स्विकार कर लेना चाहे कि वस्तबी के सही सलमत में मैंने गुरू का स्थरयन को प्राप्त किया है गुरू की ज्यान को मैंने प्राप्त किया है अब कताची तह ऐसा नहीं है तो फारमेटी निवाने के लिए हमने गुरु जरूर किया है लेकि सिधान्त से हमने गुरु को स्विकारा नहीं है जब हम गुरु को स्विकार नहीं कर पाएंगे तो सजोनों हम लाख गुरु पुरुनिमा मनाते रहें उस्तत्त को हम प्राप्त कर पाएंगे नहीं आज हमें यही बात शिखनी है गुरु पुरु निमा के पावसुब आउसर पर वैसे आपको पूरु वक्ताओं ने बता ही चुगा है कि गुरु पुरु निमा मस्तविक में कहो तो दिन तिठी के नुसार में तिन तारीको है लेकिन एक ही साथ सब जगा तो मनाए जा नहीं सकता है इसलिए अपने स्विधा के अनुसार है आज जिस दिन चेतना प्राप्त हुई उसी दिन हमने स्विकार कर लिया और गुरु तको प्राप्त करने के लिए अमर्ता को प्राप्त है गुरु हमें तीन ही जिसों प्राप्त कराता है पहला है प्रकाष, दूसरा है ग्यान और तिसरा है अमर्ता यह तीन जीज हमें गुरु प्राप्त कराते हैं गुरु की स्रणागती को प्राप्त करने के बेन वास्तविक में यह तीनों चीज हमारे जीवन में आया कि नहीं आया उसे हमें परिछन करना है गुरु हमारा परिच्छन नहीं करेंगे वो परिच्छन हमको स्वयम को करने है परिच्छा हम दिलाते हैं जो हमें पढ़ाते हैं वो परिच्छा हमारे नम से नहीं दिलाता है दिलाते हैं क्या परिच्छा हमें देने हैं और उस परिच्छा में हम कितना सफल होते हैं, उसे हमें अपनी आप से पूछना है, किसी दूसरे से पूछने की आवस्गता नहीं है, इसलिए आज गुरु पुरुनिमा की एपावन सुभ उसर में हमें यही बोल होना है, यही जानकारी, अभी तक माल लेजे हमने मंजिल को नहीं पाया है, तो आज से ही हम संकल्पित हो जाएं, उस्तत्त को प्राप्त करने के लिए, तो हमारा गुरु गुरु पुरुनिमा मनाना सार्थक हो जाएगा, अजिवन साकार हो करके, मानो जिवन भी हमारा सफल हो जाएगा, समय कर रहाएं कार्श गुरु को करे नमस्का अतब होगी हम सबोगी बेड़ा पारिशाहि बंदगी असाथ